जनी सिकार एक पर्व है नाम सोने होंगे बताएगे कितने वर्सों के अंतराल पर मनाया जाता है 10 साल, 12 साल, 16 साल या फिर 8 साल इसका सेंसर आप लों बताइए इन कोर्स वीडियो आपको आनसर मिल जाएगा आज के इस क्लास में देखेंगे क्लास नमर सेकेंड जो की होगा जारकंड जीके का 4-2023-24 एकजाम जितने भी एकजाम में इसन सब में लेक्चर फूटफल होगा और जो आज जेपी एसकी कोर्नर रहाएगा उसमें कोश्चन नमर 11 लेकर 20 सक हम लोग देखने वाले हैं जो की होगा जेपी एसकी का 2021 का पेपर 2 आजिए क्लास को स्टाट करते हैं वीडियो के लाइक अफ्लोग जरू कर दिएगा जो कि बहुत कम अफ्लोग कर रहे हैं जरू कीज़े शेयर याप सब्सक्याइब भी जरू कर लेना है तो आई क्लास के श्टार्ट करते हैं, पीडियों आपको देरों से बेट टिलिग्राम पर ही मिलेगा, तो वहाँ पी at the rate learners graduation पर search कर लीचेगा, और हाँ कलास उरुक किया था, तो इसका फ्लेलिस्ट अलग आपको बना दिया गया है, तो इसका फ्लेलिस्ट अलग आपको बना सिकार, तो आंसर इसका C हो जाएगा, टूसु पर्वा जैसे अविवाईत कन्याओ के द्वारा मनाया जाता है, और एक फसल का जैसे फेस्टिबल होता है, देख लीजेगा, एतना जो फेस्टिबल जो बताया है, यहाँ पे यह खोता है आपका टूसु फेस्टिबल और बा बंदना हो जाएगा, रोहिनी पर्वा देख लीजेगा, इसे संबोता ज्हारकन का पहला तेवहार कहा जाता है, और यह जो इसे बुआई के समय मनाया जाता है, बुआए मतलब जो फसल जो ऐसे लगाया जाता है, और जनी सिकार जो की कोस्चन था, यह बारा बरसों के अंत जाता है, और जाता है, और यह उत्तम उरवरता, यानि के आप लोग चाहते हैं कि जाधा फटलेटी स्वाईल में हो, यह फसल आपको अच्छा हो, और परिवार में सम्रिदी है, उसके लिए जावा फेस्टीबल को सेलेब्रेट किया जाता है, तो आंसर तिसका हो गया, एक हो गया, टूस, और बाकी चार उप्सन में दिया, बंदना को, रोहिनी को, जनी सिकार को डिसकस किया, और साथ परिसाथ जावा को भी डिसकस कर दिया, और इस पर भरबर के कोस्चन आता है, यहांसे एक कोस्चन आरा है, जिसमें एक कोस्चन के महिला है, पुरूस के जला हुआ है, और कई महतोपुन खनीजों का भंडार गिरी है, तो इसमें कौन सा छेत्र आता है, पश्चमी सीबूम, पुर्वी सीबूम, सराय के लाखर सामा, सब के सब जो ऐसे कोलहान डिविजन में आता है, जिसमें टोटल मेंशन त्री डिस्टिक्स होते हैं, पलामू प्लेस हो गया, और सौथ छोटा नागपुर में हो जाएगा, पांच बचा ना, तीतना हो जाएगा, पांच दिस्टिक्स, ते सब डिविजन है आपको, तो आंसर इसका D हो जाएगा, अब देखिएगा, पुर्वी सीबूम जो है से काफी इंपोर्वी सीबूम होता है, प काफी इंपोर्टेंट प्लेस है, अंसर इसका D हो जाएगा, इन में से सभी, तीन आता है डिश्टिक, कुलहंट डिविजन में, जारकन डाजी की सीमा कितने अन्य राज्यों को इस साथ मिलते हैं, तो यह इंसर पांच होगा, काफी इजी कोशन है, और कुछ मैं जारकन जी सीमा कितने राज्यों को असपस करती है, अभी हुआ था एक जाम आपको लेव से चेंट का, उसमें पेपर रोन में आया था, कि राजस्थान की सीमा जो हैसे कितने राज्यों को टच करती है, एक कोशन है आया हुआ था, तो आंसर इसका C हो जाएगा, पांच देख लेंथ आपको देखने को मिलेगा, रटना नहीं है, पूरव से पस्चिम तक आपको देख सकते हैं, इस टू जो वेस्थ है, लेंथ जादा है और इस टू वेस्थ इसका कम है, तो जो लेंथ होता है, इस टू वेस्थ वहता है 463 और जो यानि कि साउट टू नोर्थ या नो दूसरा कोशन देखिए, जितना भी 24 डिश्टिक है, किसी न किसी राज्य की सीमा को सपर्स करते हुए नजर आएंगे, आपको चारोत रोप से देखेगा तो, लेकिन दो डिश्टिक आपको यहाँ पर मिल जाएगा, जिको एक है खुंटी या लोहर दागा, तो खुंटी और खुंटी तो लेकिन दिश्टिक आता है आपको रामगड़ और खुंटी, 12 सितनबर 2007 को अस्तितु में आया था, आंतर इसका 5 हो गया, तिनसो बसी सब डेटा या देखेगा डारे कोस्चन आता है, आपको कोस्चन एकजाम में सब टॉप नहीं पुछा जाएगा, कुछ बाहा परेवलते हैं सरुल पुजा को, सरुल पुजा तो मैं डिसकस करे दिया था, कि इसको साल ब्रिच की पुजा की जाते है, जिसको सूरिया रुबस्टा के नाम से जाना जाता है, सांटिफिक निम, और काप होता आया, तो यह चैत्र मास में मनाया जाता है, जो कि सुक लुपक्च तृतिया को पड़ता है, आंसर इसका हो जाएगा B, बाहा, उलान बाहा, नाम सुने हैं, एक बुक है, जिसका मतलब होता है, अलंकार पुस्प, बाहा मतलब पुस्प होता है, फुल, तो यह बताएगे कि उलान बाहा जो है, बुक किसने लिखा है, चले एक आपके बाइसे, अब चूज कीजिए, ठीक है, जोहार का पुर्णूरूप क्या होता है, जोहार का देख लिजेगा, फुल, फॉल, फॉर्म, यह होता है, ज्छार्खंड ऑपरचनिटी फोर हार्नेसिंग रूरल ग्रोथ, यह 2017 में आया था, यानि कि यह रगवर्दास के ट नहीं पर देखिएगा, हाँ, तो हो गया, यह 2017 में शुरू हुआ था, और कुछ डिसक्स करना था, तो पहले बोला था कि गैर जजजाती यह मुख मंत्री थे, और पहला फुल टैम कंप्लिट किया थे, आज तक कोई ऐसा मुख मंत्री नहीं हुआ, जो अपना फुल टैम ट चौँ निरित्य के प्रकारों में सबसे पुराना कौन सा है, तपन पटनायक नाम सुने होंगे चौँ गुरु को, तो जो तपन पटनायक है वो चौँ से ही बिलों करते हैं, तो हमारे जारकन जो चौँ होता हुआ, सराय के ला चौँ होता है, पता होगा, और यही चौँ जो है से सबसे पुराना है, का जाता है कि जारकन में चौँ निरित्य का मतले उक्तर से विकास हुआ था, और यहां से आपको यह पुरुलिया, पुरुलिया आपको वेश्ट मंगाल में देखनों के मिलेगा, तो वहाँ पे चला गया, और कुछ जो है से टाइप होता है, व मुहीर भंज में तो इसका नाम होगे है मुहीर भंज चौँ इसको ध्यान रखीगा, और कभी कभी चौँ जो ऐसे नावा जो ऐसे सास्त्री निरित्य कहा जाता है, निरित्य, अनसर देख लिजेगा, यह से ताठ होता ही है, नावा चौँ को ही कहा जाता है, राष्टी आपको देखेगा, चौँ को, तपन पट्टाएं गुरु है, चौँ गुरु इसको इनको याद रखेगा, नेश्को चनलत इन में से कौन सा जिला, पत्थर और बिंडु द्योक ले प्रसीद है, लोहर दागा, चत्रा, पाकुड या फिर कोडर, आनसर इसका C हो जाएगा, पाकुड, ओके, तो पाकुड को देख लिएजएगा, पाकुड जिला के संतर में देखीगा, तो इसका जो सिक्छा है, उसके मामले में सब से नीचा है, यानि कि इसका यहां का लेटरेसी रेट सबसे कम है, और सब ज़ाषी का पता है, अभी एस बासे निमांग लिएखे जाएगा रांची का लिटरेसी रेट सबसे ज़्यादा है डिस्टिक का और इसे जहार्खन का टूटल देखेगा लिटरेसी रेट 66.41 परसेंट है इसको देख लिजेगा कोडर्मा को भारत का अवर्यक राइधानी गुरूप में जाना जाता है और कोडर्मा ऐसी जो तिलया डेम है उन्हें इसो तिरपन में ब्राकर निद्य बनाया गया था दीबीसी के तहद निर्मित यद पहला डेम था इसको यादेखे को डारमा में लोहर्दगा जीलेका जो जनसंक्या सबसे कम होता है जो जनसंक्या के मावले में सबसे कम होता है और यहां का जो बोल सकते हैं लिटरेसी रेट है सब से कमें सब ज्यादा रांची का है और पूरा जारकन का 16 66.41 परसेंट है इन में से कौन एक चित्रकला की सैली नहीं है कोश्चन दिख nasıl से आपको भरबर किया था बोल देखा कोण निरीते नहीं है कोण चित्रकला नहीं है कोण सा प텐र है क्लाज से थानunto क्लास में दिसकस क्या था कोण प्लेएर जालकन का नहीं है flex Illinois झालकन का नहीं है तो इससे तरह के तरह के लिए कनिर चित्रकला की सिहलीन नह लसुआ एक प्रगार कर्णित है जिसमें एक दूसरे का हाथ पकड़के करतार बद हो गयानिक इस तरह से लाइन बना बना कर सब जो है हाथ पकड़ने दूसरे का और डांस आगे पिछे करके उधर से करते रहते हैं इसे जुमर इसरे से खेलने उस स्टैप से तो आंसर इसका स भी हो जाएगा लॉस हुआ एक नरित्य है पुशेगा तो पहला जिन जाती नेता जिन्होंने अंग्रिज्यों को ब्रेद हंथियार उठाया था तो आपको पता होगा तिलका मांजी थी ओके ना चलिए अंदुलन जी हुआ था तिलका मांजी के नेत्युत हो था 1784 में तिल है थे अब इस तो जान अलए पहले भागलपुर इनवर्सिटी जो है उनिके नाम पर थी तो इसटिका मांजी के नेता थी और मिर्णा मुंडची के बारे के नाम के नाम से कर चुक अब स्थान के धार पर बेमिल कौन सा है दसम जगर पाद सदनी है जो ना है फिर पंच घाग है तो यहां पर आपको जितना भी है कोश्चन तो गड़ बढ़ हो गया थोड़ा चेंज करना था इसको कोश्चन करना पड़ेगा बेमिल नहीं है इसमें कुछ और डालना पड़ता है एक इसमें ऑप्सन को अगर यहां पर इस दोनों और से कैसी पर हुंट्रू कर देते हैं चलिए तो यहां पर आपको अपसन को देखने को भी लेगा खुंटी डिश्टिक में तो बागी से तो अलग यहीं न हो गया अस्थान के अधारप आपको बोला था तो आंसर इसका खुंटी हो जाएगा यहां पर कुछ में डाला के यहां देख लिएगा यह कांची नदी पर है याद रखेगा राची में कांच पर है बुड़ा खाग देख लिएगा जहारखंड का सबसे मुचा जबर पर था 143 मिटर इसका हाइट है लाताया ने पढ़ता है यह बुढ़ा नदी भाई या कहीं कहीं इसको बुरहा नदी भी कहा चाहता है रजरपा वाटरफल रामगार विंदेखने मिलेगा दामदर जहार पर देखने मंदीर वहीं रजरप्त का मंदीर है माध्षिनमस्तक के मंदीर जिसको बावनाव सक्तिपट भी करते हैं और योग निए सक्ति पीट होता उसको बावनाव कहा जाता है इसको और सैक्षक जाएगा सघी कर दोगा इसको धाना था फोल कि लॉंस नायक एलबर्ट टेकर जी के बारे में कोस्चन है कि मिरत्यू किस यूद के दवरान होई थी तो आपको पता होगा जो इंडो पाक वार हुआ था इसको बांगलादेश मुक्ति संग्राम करते हैं और गोटान इडेनिफाई करने वाला पहला कंट्री था यह जो ऐसे बांगलादेश एक नया कंट्री है अलबर्टेका देखिए गुमला के परस्णली थे और बिरिगेडियर अफ द गार्ड्स बटालेन समझ दे थे इस सब यह जो बांगला में ही है यह सब कुछ याद रखिएगा कि यूद्ध भी देख लिजेगा जीकिम आपको काम आजागा करगल यूद्ध और भार चिंजू यूद्ध इसको सीनों इंडियन वार भी बोलते हैं चैनक चिनक साज हुआ था जिसके पाद आई टीपी आया था आपको पता होगा धनबाद इस्तित मैथन डेम किस नदी पर है तो जो मैथन डेम है आपको देखने मिलेगा या बराक करना दी पर अंसर इसका हो जाएगा अभी यहां पर कुछ डेम है जब देखीएगा डामदर भैली कर्परेशन जो कि भारत का पहला रिवर भैली प्रोजेक्ट था तो इसके तहतना चार डेम जैसे जारकन निर्मि दामदर नदी बना है जिसको पता हो कि जारकन के सबसे परदूसित नदी इसको कहा जाता है और 1903 में हुआ था ठीक है तो आपको तेलेया डेम सबसे पहला था इध्यान रखेगा कुनार देम दूसरा में या हजारे बाग देखने मिलेगा कुनार नदी पर कुनार बराकर सब जो ऐसे दामदर नदी के सायक नदिया है मैथन देम धनबाद में देखने को मिलेगा या बराकर नदी पर है और पंचेत देम धनबाद में या आप दामदर नदी पर देखने को मिलेगा और डेट देखेगा इन लोगा तो आपको देखने को मिलेगा तिरपन यहां पर सकते चांडीं भी दूदध परियुजणा है व्ल्ड बनुचै तौर्ट रहा थे लेकिन वाइन दू नहétait dikk और तfficedций प्र से न में तो क्यिन भी टोलगा छुका हूं फटर देखे साधे की-वियूस, और डो परकार कौन होता है तो खेम्टा और भीनुसारी दो टाइप इसका होता है तो इसको याद रखेगा कहीं अपको जूम्री भी देखने को मिलेगा अंसर इसका डी है कर्मा के आपको बताया था पर भाद मास में मनाया जाता है प्रवास के दवरान तो वह है आपका सिम्डेगा में पढ़ता है पता है लाश्टी क्लास में के सिम्डेगा का जो है से जारकन में सबसे कम है 159 अनसर इसका भी हो जाएगा तो राम रेका है सीता चुला भी आपको देखना को बिलेगा यहाँ पर फू कॉल्ड हो लडाका कॉल इसको न आपको देखी कर लडाका कॉल या फिर लडाका कॉल भी बोलते हैं तो यह जो हो जाएगा नाम एसर टिकेल तो एसर जो टिकेल थे वही बोले थे इन लोगों को लडाका कॉल याद रखेगा एसर टिकेल कॉल जंजाती को लोगों को लडाका कॉल बोला गया था उसके वश्के वाद आपको देखनेंकों भी लगा मटूरा कहाने तो मयटूरा कहानी देट अफोग इस्टोरिस ओव ल्यावाज व सप्रीट् WA 54bst टो इच्छला हैं मनास ओरिया वही अर्यम्नेश को जंदय तो मिनास ओरिया आंसर इसका हो जाएगा फिच क्रिस्चिन प्राइस इस नोन फूर इस कोमेमरेबल वर्क ऑन राम का था तो राम का था पर काफी चोब काम किये था उनका नाम था फादर कामिल बुल की आपको पता होगा यह बोला जाता है कि यह जो गुमला में जो थे वह पांच बस तक मैथ पढ़ाया थे उसके बाद जब हैसे यहाँ पे संजेवेर्स कॉलेज में आए तो उसके बाद हिंदी, संकित इस सबका मतलब पढ़ाई वहाँ पे करवाय थे सत्र सुरू करवाय थे और हिंदी को इनको बिद्वान बोला जाता है तो आंसर इसका बी है फादर कामिल बोलके वूई दा आथर अफ बूक, डस्ट, स्टोर्म, एंड, हैंगिंग, मिस्ट, स्टड़ी, ओफ बिर्सा मुंडा एंड इज मुव्मेंट इन छोड़ा नाकपूर 1874-1901 इनका गाउं देखने हूं मिलेगा ओली हातु और चोहतर बोला गया अठार सो पच्छतर मिन का जन्म हुआ था बिर्सा मुंडा जी का चूंकि अभी गाउं खुटी मिलेगा तो यह जो बूक लिखा गया था वह है केसिंग सब्सक्राइब है करिए को दो बूक तो याद रख सकते हैं यह सब मैं नोटाउन कनने के लिए आपको बलता हूं तो यह सब आप लुग नोटाउन कर सकते हैं अंसर इसका यह हो जाएगा वो रोट दा बूक उसका लिखा हुआ है जेशू चरिता उसके बाद लिखा हुआ है चिंता मिने बायोग्राफी ओफ जीसस क्राइस्ट इन नागपूरी इन 1963 से तो यह आपको देखने को मिलेगा उनका नाम था फादर पीटर सांती नौरंगी तो यही था इसू चरितर चिंता महिन इसा मसीच की जीवने 1963 में आया था यह जो इसे नागपूरी में लिखा गया था फादर पीटर सांती नौरंगी की द्वारा तो यह सब याद रख सकते हैं अभी तो अभी इस्टर फेस्टेबल किये थे आप लोग जिसमें इसा मस्य जी का पुनल जो है से चनम हुआ था पुनल जीवित जो हुए थे उसके उपलक्ष में तो एलेसेस ओ मौली इनका नाम है तो बुक है संथाल परगना जीला गजेटियर के लेखा कौन है तो आपको देखनों को मिलेगा एलेसेस ओ मैली तो आंसर इसका भी हो जाएगा तो बोला जारा है कि बिर्षा जो एगरिकलचर युनिवरसिटी है उसमें कौन-कौन सा जैसे फैसलिटी देखने को मिलेगा तो इसमें क्रिसी एगरिकलचर है उसको आप यहां पे एनिमल्स का और वानिकी यानिकी फोरेश्टी तीनों डिपार्टमेंट आपको देखने को मिलेगा विर्षा इनिमल्स का जाए तो लोग कन्फूच हो जाएंगी कि सीर पर सिरूफ जया से क्रिसी होगा लेकिन ऐसा नहीं है कृषिक सब्सक्रिक साहिए तो इसमें नहीं होता यहां फोरेश्टी यहां पर हो पहुआ है का के में और का के में तो पताब को बाल खाना और कांके से ही जो हैसे करक रेखा गुजरती है आप लोग मज़ा कुणान लगते हैं करेक्ट और संको आपको मार करना है नेशनल इंस्यूट और फाउंड्री और फोर्ज टेक्नलोजी एट राची वाज सेट अप इन दा कॉलिबरेशन ओप इसमें युन डी पी और कोजी से रिलेटेड हैं चीज है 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 भी चीज का वो पाधनिया पर किया जाता है रांचे में तो आंसर इसका हो जाएगा उन्डेपी और युनिश को तो 20 कोचन कभर कर दिया जेपी सी कोड़नर का और कंटर फेर भी थोड़ा सा टाइम लग रहा है मैनेज कीजिए एक दो क्लास ओकी आपको मिलेगा मिलते हैं फिर नेश क्लास में वीडियो जैसा भी लेगा आपको अच्छा बुरा खटा मिठा बताईए कि जरूर सेर्व सब्सक्राइब भी जरूर करें मिलते हैं फिर अगले क्लास में वंदे भारतम जैहन